नमस्कार दोस्तों, Shekhawati University ने PHD entrance exam 2023 जो आपकी RETExam हुई थी उसकी आंसर की और जो क्वेश्चन पेपर हैं वो जारी कर दिए गए हैं। तो स्टूडेंट है क्वेश्चन पेपर किस प्रकार डाउनलोड करेंगे और आंसर की किस प्रकार डाउनलोड करेंगे, किस प्रकार देखेंगे, इस वीडियो में डिटेल से बताने वाला हूँ। तो जितने भी स्टूडेंट है इस वीडियो को शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो Shekhawati University की जो PHD entrance exam है वो 24 दिसंबर को हुई थी और अब Shekhawati University है वो स्टूडेंटों से पूछ रही है यदि स्टूडेंटों को किसी प्रकार की आपत्ति है तो वो चार एक दो हज़ार चौबीस तक है आप आपत्ति है शाम पाँच बजे तक है जो यूनिवर्सिटी की ईमेल है उस पर आप आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। जो भी जिस भी क्वेश्चन में स्टूडेंट को डाउट है तो वो स्टूडेंट है उस क्वेश्चन का जो जिस बुक से पढ़ा है या जिस क्वेश्चन जो क्वेश्चन में आपको आपत्ति आ रही है तो उसका राइट आंसर जिस बुक में है तो आपको उस बुक की फ़ोटो और क्वेश्चन है वो आपको भेजना है यूनिवर्सिटी की ईमेल पर। स्टूडेंट है चार एक दो हज़ार चौबीस तक भेज सकता है, मतलब चार जनवरी तक शाम पाँच बजे तक भेज सकता है। तो Shekhawati University है PHD entrance exam है वो उन्नीस विषय के अंदर आयोजित की थी। तो उन्नीस विषय हैं वो बुकलेट है वो जारी कर दी है, क्वेश्चन पेपर जारी कर दिया है, आंसर की है जारी कर दिया है। अब स्टूडेंट है क्वेश्चन पेपर और आंसर की है नहीं देख पा रहा है तो स्टूडेंट है इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अब आप आसानी से अपना क्वेश्चन पेपर और आंसर की है वो देख सकते हैं। तो स्टूडेंटों से मेरी रिक्वेस्ट है आप इस वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो स्टूडेंट को सबसे पहले Shekhawati University की साइट पर आना है और Shekhawati University की जो ऑफिशियल साइट है उस पर आप देख सकते हैं कि राइट साइड में थ्री लाइन है, उस पर आपको जाना है। जाने के बाद रिसर्च का ऑप्शन है उस पर जाना है और रिसर्च के ऑप्शन पर जाने के बाद ऊपर ही ऊपर लिखा है कि information regarding question booklet and answer key RET 2023, इस पर आपको जाना है। जैसे ही आप इस पर जाते हैं तो आपको देखने को मिलेगा एक तो नोटिस जारी किया जिसमें बताया गया है कि जो आपत्ति है स्टूडेंट है चार एक दो हज़ार चौबीस तक है वो लास्ट डेट है, वहाँ तक आपत्ति है अपनी आपत्ति है वो दर्ज करा सकते हैं। और आपका क्वेश्चन बुकलेट है, क्वेश्चन पेपर है वो जारी कर दिए गए हैं, आंसर किए वो जारी कर दिए गए हैं। जो आपकी RETExam है उन्नीस विषय के अंदर हुए थे सभी की क्वेश्चन पेपर और बुकलेट है वो जारी कर दिए गए हैं। तो अब स्टूडेंट है किस प्रकार है अपनी जो क्वेश्चन बुकलेट है और आंसर के किस प्रकार देखेंगे, स्टूडेंटों से ये डाउनलोड नहीं हो रहे हैं तो आसान तरीका बताने वाला हूँ। तो स्टूडेंट है पहले सबसे पहले है जो क्वेश्चन बुकलेट है उसे डाउनलोड करेगा और आंसर की है उन्हें डाउनलोड करेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने भी है डाउनलोड कर रखा है। आप देख सकते हैं कि आंसर की और बुकलेट है दोनों मैंने डाउनलोड कर लिया है। आपके क्वेश्चन पेपर हैं सभी हैं वो तीन सौ छप्पन एम बी के हैं और जो आंसर की है लगभग पंद्रह सोलह एम बी की है आपकी देख सकते हैं। अब यहाँ से स्टूडेंट है यदि क्वेश्चन पेपर या फिर आंसर की डाउनलोड कर रहा है तो वो ओपन नहीं हो रहा है, कैनोट ओपन है ऐसा दिखा रहा है। तो अब आसान तरीका स्टूडेंटों को बताने वाला हूँ। तो जितने भी स्टूडेंट है कृपया ध्यान दें, आपको प्ले स्टोर में आना है। प्ले स्टोर में आने के बाद आप देख रहे हैं कि आपको एक जिप फाइल है वो डाउनलोड कर लेना है, जो कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। सेम आपको ये फाइल है डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद स्टूडेंट को ये फाइल है वो ओपन कर लेना है। जैसे ही आप ओपन कर लेते हैं तो आपको डाउनलोड है उस सेक्शन के अंदर जाना है। डाउनलोड सेक्शन के अंदर जाने के बाद आप देख सकते हैं कि आपका बुकलेट और आंसर की है वो दोनों आपको देखने को मिल रहा है। सबसे पहले आपको बुकलेट है उस पर जाना है और फिर नीचे व्यू का ऑप्शन है वहाँ पर आपको जाना है। जैसे ही जाते हैं तो बुकलेट है वो ओपन हो जाती है। अब आप देख सकते हैं कि आपके जितने भी पेपर थे वो सभी पेपर हैं यहाँ पर ओपन हो रहे हैं और सभी पेपर हैं उनके चार चार नंबर दिखाई दे रहे हैं। तो ये सीरीज़ नंबर है, जैसे कि मान लीजिए इंग्लिश के चार पेपर थे, मतलब चार सीरीज़ के पेपर थे जिसमें पी क्यू आर एस जितने भी आपके चार चार पेपर थे, गुनी सब्जेक्ट थे, उनमें सभी के चार चार पेपर थे और सीरीज वाइज थे आपके। तो जितने भी स्टूडेंट हैं, जैसे आप देख सकते हैं कि सबसे पहले आप यदि हिंदी का कोई भी पेपर यदि खोलते हैं तो आपको व्यू पर जाना है। व्यू पर जाने के बाद है एक्सट्रेट आपका पेपर है वो फाइल है वो सेव है मोबाइल के अंदर होती है। तो स्टूडेंट है इंतज़ार कर लेते हैं, जितनी भी आपकी फाइल है वो एक्सट्रेट हो जाती हैं, जो जिप फाइल आपको वो डाउनलोड कर लेना है। तो आपके सभी पेपर है वो आपको दिखाई देने लगेंगे और स्टूडेंट है आपको देख सकते हैं कि आपकी जो जितनी फाइल है वो एक्सट्रेट होती हैं, जैसे भी आप जो भी पेपर आप देखना चाहते हैं। तो फिलहाल के लिए जो आप देख सकते हैं ये एक्सट्रेट हो रही है जो कि पूरी हो चुकी है। अब आप देख सकते हैं कि अब जो भी हिंदी का पेपर था वह ओपन हो जाता है। जैसे कि पी सीरीज़ का हिंदी का पेपर है, ये पेपर आप देख सकते हैं कि हिंदी का था, entrance exam research eligibility test है 2023 पी सीरीज़ का पेपर आप हिंदी का देख सकते हैं, जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि मैंने पूरा पेपर सबसे पहले स्टूडेंटों को सबसे पहले पूरा पेपर है वो दिखा देता हूँ। तो स्टूडेंट है अपना क्वेश्चन है, सभी क्वेश्चन है स्टूडेंट है देख सकता है और पचास क्वेश्चन है वो मैंने सभी दिखा दिए स्टूडेंट को। इस प्रकार से स्टूडेंट है सभी पेपर है आप आसानी से देख सकते हैं। आपके जितने भी पेपर हुए थे वो सभी पेपर है स्टूडेंट है आसानी से देख सकता है। आप देख सकते हैं कि टोटल पेपर आपके बुकलेट के अंदर है, उन्नीस सब्जेक्ट के अंदर आपकी एग्ज़ाम थी, जो कि पूरे पेपर आप इस प्रकार से अपने डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके बाद आप आंसर की है किस प्रकार डाउनलोड करेंगे, आपको सेम जो कि डाउनलोड वाला ऑप्शन है उसमें जाना है और जाने के बाद जो आंसर की है जिप वो व्यू आपको देखना है। व्यू देखने के बाद आंसर की पर जाना है और सभी के आंसर की है वो आ गई है। तो स्टूडेंट आसानी से अपना पेपर देख सकता है और उनकी आंसर की देख सकता है। जैसा कि मैं एक किसी भी क्वेश्चन पेपर की है आंसर की है, जैसे कि हिंदी की पी वाले जो सीरीज़ है उसकी मैं आंसर की ओपन करता हूँ तो स्टूडेंट देख सकता है कि ये हिंदी की पी सीरीज़ वाली है वो ओपन हो जाती है। तो ये देख सकते हैं कि आंसर की है वो ओपन हो गई। तो स्टूडेंट है देख भी सकता है कि जो हिंदी का पेपर था और पी सीरीज़ है उसकी आंसर की है देखने को मिल रही है। तो इस प्रकार स्टूडेंट है, सभी स्टूडेंट है अपने जितने भी पेपर हैं सभी की सीरीज वाइज है आप अपने आंसर की देख सकते हैं और पेपर है वो दोनों देख सकते हैं। तो जितने भी स्टूडेंट है आसानी से आप जो जिप फाइल है उसके माध्यम से आसानी से देख सकते हैं। तो यदि स्टूडेंट चाहते हैं कि मैं सभी पेपर है सीरीज वाइज है, पेपर क्वेश्चन पेपर और आंसर की है सभी अलग अलग डालूं तो स्टूडेंट कमेंट करके बता दें। और जितने भी स्टूडेंट है आपत्ति आपको आपत्ति आ रही है तो स्टूडेंट है कृपया करके आप चार एक दो हज़ार चौबीस तक अपनी आपत्ति है Shekhawati University तक भेज दें कि हमें इस क्वेश्चन के अंदर डाउट है तो स्टूडेंट है उस क्वेश्चन की आपत्ति है यूनिवर्सिटी तक पहुंचा दे। और यदि आप सही होते हैं तो वो क्वेश्चन या तो डिलीट होगा या फिर आपको एक्स्ट्रा नंबर मिल जाएगा। अब क्या कट ऑफ रहने वाली है इस पर अलग से बात करेंगे। तो जितने भी स्टूडेंट हैं आप अपनी फाइल डाउनलोड कर लीजिए और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। Thank you, धन्यवाद।